Hello friends and welcome back to my YouTube channel unique crochet art. तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही प्यारा सा क्रोशिया का डिज़ाइन लेकर आए हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने ट्वेंटी फोर चैन लिए हैं। देखिए चौबीस चैन, देखिए चौबीस चैन लेने के बाद और देखिए बारह नंबर का हमने क्रोशिया हुक यूज़ किया, थ्री प्लाई की हमारी वूल है। तो देखिए बारह चैन लेने के बाद, सॉरी चौबीस चैन लेने के बाद देखिए हमने फाइव चैन एक्स्ट्रा बनानी है। One two three four five. देखिए फाइव चैन एक्स्ट्रा बनाने के बाद देखिए सिक्स्थ वाले में डाल के एक डबल क्रोशिया बना दिया। देखिए फिर हमने दो चैन लेनी है, वन टू, दो चैन छोड़ के देखिए वन टू और तीसरे वाले चैन में डाल के हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फिर से हमने दो चैन लेनी है, वन टू और दो चैन छोड़ के वन टू, तीसरे वाली चैन में डाल के एक डबल क्रोशिया बना देंगे। देखिए फिर से दो चैन लेकर, देखिए दो चैन लेकर दो चैन छोड़ के तीसरे वाली चैन में डाल के डबल क्रोशिया बना दिया। देखिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में एक घंटी बनकर आएगी उसे दबाएं और ऑल पर सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हमारी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो देखिए हमने इस रो को ऐसे ही कंप्लीट करना है, दो चैन लेनी है और फिर देखिए तीसरे वाले में डाल के हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। और ये डिज़ाइन हमारा छः के मल्टीपल में चलने वाला है। आप अपने प्रोजेक्ट के अनुसार इसकी चौड़ाई रखें और छः के मल्टीपल में फंदे ले लें। देखिए हमने इस रो को कंप्लीट कर लिया और देखिए अब हमने इसको टर्न करके देखिए वन टू थ्री, तीन चैन लेकर देखिए हमने इसको ऐसे खींचा फंदे को, देखिए और बन लिया। वापस इसी जगह डाल के देखिए वापस इसी जगह डाल के फिर से हमने इसको खींचा। देखिए दो गए हमारे पास। देखिए फिर से बन लेकर इसी जगह डालना, देखिए तीन और ये चार। देखिए फिर से हमने देखिए जो हमने एक डबल क्रोशिया बनाया है, देखिए उसके ऊपर हमने फिर से ऐसे एक पफ बनाना है। देखिए वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर से जो हमारा नेक्स्ट डबल क्रोशिया है, देखिए जाली के बाद देखिए इसके अंदर डाल के हमने फिर से एक पफ बनाना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए हमारे पास तीन पफ हो गए। अब हमने इन सबको एक साथ निकाल देना है। देखिए एक साथ निकालने के बाद इनको अब हमने बांध देना है। देखिए बांधने के बाद एक चैन लेकर देखिए फिर से हमने धागे खींचना है और देखिए जो ये देखिए बीच है, देखिए जो हम हमने बांधा था इसके अंदर डाल के हमने एक पफ और बना लेना है। देखिए वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर अब हमने इन सबको एक साथ निकाल दिया और एक चैन ले ली। देखिए हमारी चार पत्ती बनकर आ गई और एक फ्लावर में हमारी छः पत्ती होंगी। देखिए फिर से हमने देखिए जो नेक्स्ट हमारा डबल क्रोशिया आएगा, देखिए जाली के बाद इसके ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फिर हमने एक चैन लेकर देखिए फिर से धागे खींचना है और फोर टाइम इसके अंदर से निकाल लेना है। देखिए टू थ्री और ये फोर। देखिए एक पफ बन गया हमारा। देखिए फिर जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया है देखिए इसके ऊपर डाल के फिर से हमने एक पफ बनाना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर से देखिए दो पफ हो गए हमारे पास। देखिए दो पफ हो गए। देखिए फिर से हमने जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमने एक और पफ बनाना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए अब हमारे पास तीन पफ हो गए। अब हमने इन सबको एक साथ निकाल देना है और देखिए इन सबको बांध देना है। बांधने के बाद देखिए बांधने के बाद हमने एक चैन लेनी है और देखिए फंदे को खींच के देखिए इसके बीच में डाल के हमने फोर टाइम इसको निकालना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर इन सबको एक साथ निकाल के बांध दिया और एक चैन ले ली। देखिए फिर जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया आएगा हमने इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फिर से एक चैन लेकर धागे को खींचा और देखिए फिर से हमने यहाँ पर पफ बना लेना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर से नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर हमने एक पफ बनाना है। वन टू थ्री फोर। देखिए दो पफ हो गए हमारे पास। हमने एक पफ और बनाना है नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए अब हमने इन सबको एक साथ निकाल देना है।
देखिए इनको बांधने के बाद हमने एक चैन लेनी है, फिर से धागे खींच के देखिए वन टू थ्री और ये फोर। देखिए अब हम इन सबको एक साथ निकाल के बांध दिया और हमने एक चैन ले ली। और देखिए अब हमने इसके ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए हमने इस रो को कंप्लीट कर लिया और देखिए हमने वर्क को टर्न कर लेना है। देखिए फिर हमने क्या करना है, तीन चैन लेनी है हमने, वन टू थ्री। और देखिए बन लेकर देखिए जो फ्लावर का ये सेंटर है, देखिए इसके अंदर डाल के हमने एक पफ बनाना है, वन टू थ्री और एक फोर। ये फोर टाइम धागे को निकालने के बाद इन सबको बांध के देखिए हमारे फाइव पफ हो गए और हमने एक फ्लावर में सिक्स पफ बनाने हैं। देखिए छः पफ हमारे एक फ्लावर में बनेंगे। तो देखिए अब हमने दो चैन लेनी है, वन टू। दो चैन लेने के बाद देखिए फिर से इसी जगह डाल के हमने एक पफ और बना बना लेना है, वन टू थ्री फोर। देखिए फोर टाइम धागे को निकालने के बाद हमने इसको बांध दिया और देखिए दो चैन ले ली, वन टू। और देखिए जो हमारा एक डबल क्रोशिया है, देखिए अब हमने इसके ऊपर डाल के एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फिर हमने दो चैन ली, वन टू। और देखिए इसके अंदर डाल के यहाँ पर डाल के हमने एक पफ बनाना है। देखिए पफ बनाने के बाद इनको बांध दिया और वन टू, दो चैन लेने के बाद वापस इसी जगह डाल के फिर से हमने एक और पफ बनाना है। देखिए हमारे फाइव हो गए और इसको बनाएंगे तो हमारे टोटल सिक्स डबल पफ बन जाएंगे। देखिए फिर से हमने दो चैन ले ली। दो चैन लेने के बाद जो हमारा एक डबल क्रोशिया था हमने इसके ऊपर डाल के एक डबल क्रोशिया बनाना है। फिर से दो चैन, दो चैन लेने के देखिए दो चैन लेने के बाद फिर से हमने एक पफ बनाना है, वन टू थ्री और एक फोर। देखिए फोर टाइम धागे को निकालने के बाद देखिए इनको बांध लिया। बांधने के बाद हमने फिर से दो चैन ली, वन टू। देखिए फिर से हमने इसके अंदर एक पफ और पफ बनाना है। देखिए पफ बनाने के बाद फिर से हमने दो चैन ली। दो चैन लेने के बाद देखिए जो हमारा वन डबल क्रोशिया था इसके ऊपर डाल के हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए देखिए हमने वर्क को टर्न करके और तीन चैन बनानी है, वन टू थ्री। देखिए फिर से हमने धागों खींच के फोर टाइम इसके अंदर से निकालना है, वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फोर टाइम इसके अंदर से निकालने के बाद देखिए जो ये हमारी पत्ती है, देखिए इसके ऊपर डाल के हमने देखिए इसको फोर टाइम निकालना है। यहाँ पर हमने पफ बनाना है। देखिए वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर जो नेक्स्ट वाली, देखिए जो नेक्स्ट पत्ती है, देखिए इसकी यहाँ पर डाल के फिर से हमने एक पफ बनाना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए अब हमने इन सबको एक साथ निकाल दिया। एक साथ निकालने के बाद देखिए इनको बांध दिया। बांधने के बाद देखिए हमने वन चैन ले ली। देखिए फिर वन चैन लेने के बाद देखिए हमने इसको खींचा और देखिए हमने फोर टाइम इसके अंदर से धागे को निकालना है। टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर इसको बांध के और हमने एक चैन ले ली। देखिए फिर जो हमारा डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए फिर से दो चैन, देखिए एक चैन लेकर धागे को खींच लिया और देखिए इसके अंदर डाल के हमने एक पफ बनाना है। देखिए नेक्स्ट पफ हमारा देखिए जो फ्लावर है इसकी एक पत्ती पे बनेगा और सेकंड पफ हमारा यहाँ पर बनेगा। देखिए इसके ऊपर भी हमने एक पफ बना लेना है। वन टू थ्री फोर और देखिए फिर नेक्स्ट यहाँ पर जो नेक्स्ट पत्ती हमारी इसके ऊपर वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फिर अब हमने इन सबको एक साथ निकाल देना है। देखिए इनको बांध के और एक चैन ले ली। देखिए एक चैन लेने के बाद फिर से हमने धागे को खींच के और इसके अंदर डाल के हमने पफ बना लेना है। देखिए इनको चार बार निकालने के बाद देखिए बांध दिया इन सबको और एक चैन ले ली। और देखिए जो हमारा एक डबल क्रोशिया है इसके ऊपर डाल के हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए इस फ्लावर को भी हमने इसी तरीके से कंप्लीट करना है। देखिए हमने इसको कंप्लीट कर लिया और देखिए वर्क को टर्न करके तीन चैन लेकर देखिए जो ये फ्लावर की देखिए यहाँ पर सेंटर में डाल के हमने एक पफ बना लेना है। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फोर टाइम निकालने के बाद इन सबको बांध के और दो चैन ले लेंगे। वन टू। देखिए फिर से हमारे पास, देखिए हमारे पास one two three four five, ये फ्ला, फ्लावर की हमारे पास पांच पत्ती होगी और हमने इसके अंदर छः बनानी है। तो देखिए एक पत्ती और बना लेंगे। वन टू थ्री और ये फोर। देखिए फोर टाइम इसको निकालने के बाद बांध लिया और देखिए बांधने के बाद हमने वन टू, देखिए दो चैन लेने के बाद देखिए जो हमारा ये डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है।
देखिए फिर से दो चैन लेकर वन टू, और देखिए जो यहाँ पर इन पत्तियों के बीच में हमने एक पफ बनाना है, वन टू थ्री फोर। ये फोर टाइम निकालने के बाद इसको बांध के और दो चैन ले लेंगे, वन टू। देखिए दो चैन लेने के बाद फिर से इसी जगह डाल के हमने एक और पफ बनाना है। और देखिए इन सबको बांध के फिर से हमने दो चैन लेनी है, वन टू। देखिए दो चैन लेने के बाद डबल क्रोशिया के ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए हमने इसको फ्लावर को भी ऐसे ही कंप्लीट करना है जैसे हमने इनको किया है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसको कंप्लीट कर लिया है और देखिए हमारा फ्लावर वाला डिज़ाइन बनकर तैयार है। देखिए हमने इसको ऐसे ही रिपीट करना है फिर से। देखिए तीन चैन लेकर एक पफ बनाकर और एक पफ हमने यहाँ पर बनाना है, फिर नेक्स्ट पफ यहाँ पर, और देखिए सबको निकालने के बाद बीच में एक पफ बनाना है और देखिए फिर इसको डबल क्रोशिया के ऊपर जॉइंट करना है। देखिए इसी तरीके का यूज़ करके आप इसको कितनी भी चौड़ा या फिर लंबा बना सकते हैं। देखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और साथ में अपने फैमिली फ्रेंड्स सबके साथ शेयर करें ताकि वो भी हमारे चैनल पर विजिट कर सके। Thank you.